हेलो फ्रेंड्स तो कैसे हो आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं घर पर ही सांभर। बहुत TASTY SAAMBAR बनाएँगे और उसके लिए मैंने आधा वाटी तूर दाल ली है, आधा वाटी मसूर दाल और दो टमाटर मैंने कट कर लिए हैं। बैंगन है, थोड़ी सी भिंडी है और दो प्याज मैंने कट कर लिए स्लाइसेस में। और ये ड्रमस्टिक है, फली को हमने काट लिया है। तो यहाँ पे देखिए दोनों दाल को मिक्स करके मैंने अच्छे से धो लिया है और मैं इसमें पानी डाल दूँगी। तो पानी डालने के बाद में मैंने यहाँ पे नमक डाल दिया है। एक चम्मच नमक डाला है मैंने, आधा चम्मच हल्दी। और यहाँ पे मैं टमाटर दाल के साथ ही बॉईल कर लूँगी। बाकी सब सब्ज़ी को मैं अभी नहीं बॉईल करूँगी, नहीं तो वो बहुत ज़्यादा मैसी हो जाएगी। तो बस हम कुकर को बंद करके रख देंगे और यहाँ पे मैंने इमली के टुकड़े डाल दिए हैं इसमें। आपको इमली भिगो के रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे जब हमारी दाल तब तक घुटेगी, इमली भी साथ में हमारी घुट जाएगी और टमाटर भी घुट जाएँगे हमारे। तो बस कुकर को बंद करके यहाँ पर अभी हम रख देंगे। यहाँ पे पाँच सीटी ली है मैंने, तो देखिए रेडी है। यहाँ पे हमारी दाल अच्छे से घुट गई है, टमाटर इमली साथ में, और यहाँ पे हमने हल्दी नमक डाल दिया था पहले ही। तो चलिए आगे की तैयारी शुरू करते हैं। यहाँ पे एक पैन रखा है मैंने, तो यहाँ पे मैं ऑयल डाल दूँगी। ऑयल गर्म होने के बाद में राई डाला है मैंने, एक चम्मच राई है, एक चम्मच जीरा, कड़ी पत्ता डाला है मैंने, और ये थोड़े से मेथी दाने हैं। मेथी दाना डाल लें आप, आपके पास पाउडर है तो वो भी बहुत थोड़ा सा डालिए आप।
और बहुत टेस्टी बना है ये सांभर, हमने खाया था घर पर ही। आप इडली के साथ खाएँ, वड़ा के साथ बनाएँ घर पर ही। और ये एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है। तो इसको मैं लाल होने तक भून लूँगी अच्छे से। और यहाँ पे मैंने दो प्याज को कट करके रख लिया था, वो मैंने डाल दिया है अभी। तो घर पर ही आप इसी तरह से TASTY SAAMBAR बना सकते हैं। और मेरा ये वीडियो कैसा लगेगा आपको बताइएगा ज़रूर। लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो प्याज हमारे लाल होने तक मैंने थोड़े से इसमें दो हरी मिर्च को कट करके डाल दिया है। आप इसको इडली के साथ खाएं, वड़ा के साथ, डोसा के साथ, बहुत टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। आप घर पर ही बना सकते हैं इस तरीके से। और यहाँ पे ये मैंने धनिया पाउडर डाल दिया है, ये सांभर के मेन मसाले हैं। तो देखिए दो चम्मच भर के मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर डाला है और एक चम्मच भर के रेड चिली पाउडर मैंने डाल दिया है। दो हरी मिर्च मैंने कट करके डाल दी थी पहले ही। अभी मैं इन सबको अच्छे से भून लूँगी। तो देखिए कितना अच्छा कलर आया है अभी से। तो यहाँ पे मैंने बैंगन डाल लिए है मसाला भूनने के बाद में। और मैंने दाल के साथ में नहीं इनको डाला था कुकर में, क्योंकि ये एकदम ज़्यादा पक जाते, घुट जाते ये, तो ऐसा मुझे नहीं चाहिए। तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल के दस मिनट तक मैंने सब्ज़ी को पकाया था। तो मैं ढक दूँगी दस मिनट के लिए। सांभर बनाने के और भी अपने अपने बहुत से तरीके हैं। एक दिन और मैं सारा दिन जब फुर्सत में रहूँगी आपके साथ शेयर करूँगी और भी दूसरे टाइप से बनाना, बट ऐसे भी आप जल्दी में अगर हो तो बना के खा सकते हो, ये भी बहुत टेस्टी बना था। तो देखिए सब्ज़ी हमारी पक गई है, हमारी भिंडी बैंगन वो सब एटी परसेंट तक गल गया है, फली गल गई है। बस इसमें मैंने ये दाल को डाल दिया है। टमाटर भी इसमें डाल चुकी हूँ मैं पहले ही। आप पानी अपने हिसाब से डालिए इसमें, जितना आपको थिकनेस चाहिए। तो ये देखिए मैंने एक गिलास पानी डाला है इसमें।
और ये मैंने दो चम्मच भर के सांभर मसाला डाला है यहाँ पर। ये देखिए एवरेस्ट का सांभर मसाला है फ्रेंड्स ये। दो चम्मच भर के डाला है मैंने। इसको लास्ट में डालें, एकदम फ्लेवर इसी से आने वाला है। और बाकी तो हमने सब कुछ डाला ही है सांभर की रेसिपी में। हरा धनिया डाला है मैंने। और मुझे एकदम पानी जैसा पतला पसंद नहीं है और एकदम गाढ़ा भी पसंद नहीं है। मैंने आ, मेरे हिसाब से पानी डाला है, आप भी अपने हिसाब से डालिए। और मैं थोड़ा सा यहाँ पे नमक डाल दूँगी क्योंकि मैंने पहले भी दाल में नमक डाला था, तो आप संभाल के डालिए नमक। तो चलिए बस रेडी है ये, इसे पकाना है 10 से 15 मिनट तक ताकि सारी सब्ज़ी हमारी और भी जो बाकी है गल जाए। तो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। देखिए मैं सर्व कर रही हूँ यहाँ पर। 10 मिनट मैंने पकाया था उसको। तो यहाँ पे मैं राइस से खाने वाली हूँ। तो ये देखिए रेडी है हमारा सांभर। मेरा वीडियो एंड तक देखने के लिए thank you, bye bye.